लवश्कार मैं मनोश सरो आपका स्वागत करता हूं टेकनोलोजी ग्यान चनल में यहां पर आप कंप्यूटर मोबाइल तथा इंटेनेट से संबंदित वीडियो देखते था हूंने सीख सकते हैं जिहां अपनी मात्र भासा हिंदी में अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करें तो आप हमारे सेलों को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके यदि आपके पास Memory Card या फिर Pen Drive पढ़ा है या फिर उसमें कुछ भी defect है तो आप सोचते हैं कि वो Pen Drive खराब हो गया या फिर Бक्राप्ट हो गया है तो आप उन Memory Cards को fake देते हैं लेकिन मैं आपको पता दूँ अगर आपके पास Memory Card पढ़ा है जो कि या फिर pen drive पढ़ा हुआ है जो आपको लगता है कि corrupt हो चुका है तो आप उन memory card को इन दो तरीकों से ठीक कर सकते हैं तो चलिए यह देखते हैं सबसे पहला तरीका सबसे पहले मैं आपको अपना corrupt pen drive दिखाता हूँ यहां देखें यह मेरा corrupt pen drive है जो की शो नहीं करता देखें इसमें पता रखा है पैंड़ाइब इंसेट करें प्लीज इंसेट डिस्क इंटू रिमूवल डिस्क अब मैं इस corrupt pen drive को सही करने जा रहा हूँ तो आईए देखते हैं कैसे सबसे पहले आपको command mode में जाना है और इसको run as administrator करना है अब यहां पर आपको टाइप करना है सबसे पहले डिस्क पार्ट उसके बाद एंटर मानना है उसके बाद आपको यहां पर लिस्ट डिस्क टाइप करके एंटर मारना है तो यहां पर आप देख सकते हैं दो लिस्ट है एक वन जो मेरे हाट डिस्क है और दूसरा जो की मेरा corrupt pen drive है उसके साइज है 381 9 MB जो की 4 GB pen drive है तो आपका जो corrupt memory card यह pen drive है आपको उसको select कर लेना है तो आपको लिखना है select disk 1 क्योंकि मेरा disk 1 इसलिए मैंने 1 करा और उसके बाद आपको enter मार देना है तो आप देख सकते है disk 1 is now the selected disk उसके बाद आपको क्या करना है command type करना है clean और enter मार देना है तो देखिए disk succeeded in the cleaning the disk उसके बाद आपको exit कर देना है और दूबारह exit करके इससे cut कर देना है अब देखिए यहाँ पर आपको pen drive दिखाये देगा आपको इसके बाद क्या करना है आपने pen drive को remove करना है फिर उसके बाद दूबारह लगा देना है तो देखिए मैंने मेरे pen drive निकाला और ये मैंने वापस लगा दिया इसे तो अब आप देख सकते हैं मेरे पेंडाइब जो के क्रप्ट हो चुका था उसका साइज दिखा रहा देखिए 3.7 GB free of 3.7 tooth इसे आप ओपन भी कर सकते हैं इसमें आप कोई error नहीं बतागा कोई क्रप्ट नहीं बताएगा तो इस तरह आप अपने क्रप्ट पेंडाइब या मेमरी को ठीक कर सकते हैं चलिए अब देखते हैं दूसरा तरीका की कैसे आप अपने क्रप्टिट मेमरी कार्ड और पेंडाइब को ठीक कर सकते हैं देखिए दूसरा तरीका सबसे पहले मैं आपको एक corrupt memory card दिखाता हूँ जी हाँ देखिए ये corrupt memory card है अगर मैं इसको open करता हूँ तो ये open नहीं होता और एक error generate करता है please insert a disk into a removal disk अब मैं इसको सही करके लिखा हूँ आपको तो यहाँ पर मैं एक software कर यूज करने वाला हूँ जिसका नाम है HP USP disk जी हाँ आप यह हमारे description part में जाके download कर सकते हैं देखे मैं इसे run as administrator करना है आपको यह मैंने run as administrator करा उसके बाद yes पर click करना है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो memory card या फिर जो pen drive है और लेडी selected हुआ आएगा तो अब आपको क्या करना है यहाँ पर स्टार्ट पर click कर देना और यह format होना start हो जाएगा तो यह format हो चुका है अब आप देखिए यहाँ पर इसे मैंने close कर दे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसे आप open भी कर सकते हैं और इसे आप फिर नॉर्मल pen drive या फिर memory card के तरह यूज कर सकते हैं जो आपने format करा है इस hp usb डिस्स से अगर आपको हमारे YouTube वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें आप हमें comment करके भी बता सकते हैं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा या फिर आपको इस वीडियो से related कुछ भी doubts हो तो आप हमारे comment box पे जाके हमें comment कर सकते हैं हम आपको 24 hour के अंदर reply देंग आप हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं और नए वीडियो अप्लोड होने पर उनकी जानकार ही पा सकते हैं तब तक के लिए देखते रहे हैं और सीखते रहे हैं टेकनोलोजी यान गुडबाई